Hello friends, Jyoti Bhati YouTube channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसा नेचुरल हेयर टॉनिक शेयर करूंगी जो बालों की कई प्रॉब्लम को रिमूव करेगा, बालों की ग्रोथ को इम्प्रूव करेगा, ड्राई और डैमेज बालों को रिपेयर करके उन्हें सिल्की और शाइनी बनाएगा, साथ ही झड़ते बालों को रोक कर उन्हें घना बनाने में हेल्प करेगा। आइए अब जानते हैं ये हेयर टॉनिक बनाना कैसे है। इसके लिए हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहले पैन लेकर इसमें एक गिलास पानी डाल दें। अब इस पानी में एक चम्मच चाय पत्ती डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप यह तो जानते हैं कि चाय पत्ती हमारे बालों के लिए रामबाण औषधि है। चाय पत्ती में कैफीन पाया जाता है जो बालों की जड़ों से इन्फेक्शन को दूर करता है और बालों की जड़ों में जाकर बालों को झड़ने से रोकता है। चाय पत्ती में पॉलीफिनॉल, विटामिन सी और ई की मात्रा होती है जो बालों को नरम, मुलायम और चमकदार बनाने में काफ़ी हेल्पफुल होती है। साथ ही हम एक गुड़हल का फूल ऐड कर देंगे। गुड़हल का फूल तो बालों के लिए वरदान है। गुड़हल में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए और सी पाया जाता है, साथ ही हाइड्रोक्सी एसिड और अन्य पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। गुड़हल असमय सफ़ेद हुए बालों को काला करता है, बालों का झड़ना रोकता है। गुड़हल बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, साथ ही बालों के लिए कंडीशनर का काम करके बालों को नरम, मुलायम और हेल्दी बनाता है। इस पानी को चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पर उबलने के लिए रख दें, जिससे इन इंग्रेडिएंट्स के सभी न्यूट्रिएंट्स इस पानी में ऐड हो जाएं। अब आप देख सकते हैं पाँच मिनट बाद पानी का कलर इस तरह से हो जाएगा। अब गैस बंद कर दें और पानी को ठंडा होने के बाद छान लें। इस तरह से तैयार पानी को बालों में शैम्पू करने के बाद कॉटन की हेल्प से बालों की जड़ों और बालों पर अच्छे से अप्लाई करके आधे घंटे के लिए छोड़ दें। आप चाहें तो स्प्रे बोतल की हेल्प से भी अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हैं। आधे घंटे बाद नॉर्मल पानी से बालों को दोबारा धो लें। इसे वीक में कम से कम एक बार ज़रूर अप्लाई करें। यह टॉनिक बालों को नेचुरल बेनिफिट देकर उन्हें लंबा, काला, घना बनाने में हेल्प करेगा। लंबे घने बालों की चाह में जीरो बजट में इतनी मेहनत तो कर ही सकते हैं। Thanks for watching my video.